हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज हम अपनी क्लास यानी कि lucent gk की नेक्स्ट क्लास देखेंगे। और नेक्स्ट क्लास आज और एक चीज़ और, जो ये बच्चे टीचिंग रिलेटेड यानी सी टेट से रिलेटेड पढ़ाई कर रहे हैं इस चैनल पर, तो आज से आपके सी टेट की भी तैयारी शुरू हो चुकी है, तो उनको भी वीडियो को देख सकते हैं। और जिसे भी ओल्ड पेपर चाहिए सी टेट के, वो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से ले सकता है। तो lucent gk आपको पता ही है हम सब क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि इसी से ज़्यादातर आपको GK की सारी चीज़ें मिल चुकी हैं आज तक पेपर में, तो इसीलिए हम भी उसकी तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए, आज हमारी क्लास है सातवीं नंबर की और उससे पहले हमने छः क्लास देख चुकी है। तो आज क्या पढ़ेंगे हम? वैदिक सभ्यता। ठीक है, चलिए वैदिक सभ्यता पढ़ेंगे। वैदिक काल को दो भागों में विभाजित किया जाता है, आपको बता दिया था मैंने, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। ठीक है, यानी कि वैदिक काल को कितने कालों में विभाजित किया गया? दो कालों में, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल। आर्य सर्वप्रथम पंजाब और अफगानिस्तान में बसे, यानी कि आर्य सबसे पहले कहाँ बसे? आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो कहाँ बसे? पंजाब और अफगानिस्तान में। मैक्स म्यूलर ने आर्यों को मूल नवास यानी कि एक तरह से जो उनका बताया निवास स्थान, वो कहाँ बताया? मध्य एशिया को माना है। यानी कि मैक्स म्यूलर ने आर्यों को, आर्यों का जो मूल स्थान है मध्य एशिया को माना है। आर्य द्वारा निर्मित सभ्यता वैदिक सभ्यता कहलाई। ठीक है, ये चीज़ें ध्यान रखना। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है जो आप, और ये डेट कई बार स्टेट पीसीएसओ में और टीजीटी पीजीटी में भी पूछी गई है, तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना। फिर पूछा गया आर्यों से यानी आर्य सर्वप्रथम कहाँ के से आए थे, तो वो पंजाब और अफगानिस्तान से, ये पूछा गया क्वेश्चन है। मध्य एशिया के निवासी थे, ये पूछा गया। इसमें से ये क्वेश्चन पूछा नहीं गया सभ्यता के कहलाई। आगे चलते हैं। आर्य द्वारा विकसित सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी, यानी कि आर्य द्वारा विकसित सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। ठीक है, आर्यों की भाषा किस कौन सी थी? संस्कृत। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया, तो इसका भी आप ध्यान रखें। जो क्वेश्चन हम lucent पढ़ना है, देखिए lucent आप भी पढ़ सकते हो, मैं हर कोई पढ़ सकता है, जो यानी कि टेंथ क्लास का बच्चा भी lucent पढ़ सकता है, पर उसे ये नहीं पता कि इम्पोर्टेंट क्या है। और आपको भी, जो आप भी पढ़ सकते हो, आपको भी ये पता होना चाहिए कि इम्पोर्टेंट क्या है, हमें क्या चीज़ छोड़नी है। सारी किताब, इतनी मोटी किताब को या फिर मोटी किताब ही मान लीजिए चार चार सौ पन्ने करीब है उसमें, तो आप उसको पढ़ोगे, उसमें आपको पता ही नहीं क्या पढ़, सारी चीज़ें पढ़ोगे तो एफर्ट दिमाग पर इतना मत डालो। जो चीज़ इम्पोर्टेंट है वो हम बताए रहे हैं और आपको पता होना चाहिए।
चलिए, आर्य के प्रशासनिक इकाई आरोही क्रम में कौन कौन से? कुल, ग्राम, विश, जन और राष्ट्र। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो जो क्वेश्चन आपको बताए जा रहे हैं उनका ध्यान रखना, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपको जब देखने के लिए मिलते हैं एग्जाम में तो आपका दिमाग घूम जाता है कि हाँ कहाँ पढ़ा था lucent में, कहाँ पढ़ा था। और यही क्वेश्चन जो छोटे छोटे क्वेश्चन है ना, यही आपको लेकर डूबते हैं GK में। भाई GK सबको याद हो जाता है, lucent सबको याद हो जाती है, पर जब छोटी छोटी बातें आती हैं, जैसे आपसे पूछ रहे ऋग्वैदिक काल का समय अवधि क्या थी, बच्चे नहीं बता पाएंगे, क्योंकि उसे ये पढ़ा ऋग्वैदिक काल को दो कालों में बांटा हुआ, उसने तो सीधे से रटा है, ठीक है। तो इसलिए कहता हूँ lucent में, और उसने सारी चीज़ें पढ़ी, तो सारी चीज़ें जब आपके दिमाग में घुसी रहती हैं तो एक आधी चीज़ स्लिप होती है। इसलिए जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उसे याद करो और चीज़ों को छोड़ दो। चलिए, ग्राम के मुखिया ग्रामीण, यानी कि ग्राम जो होता था, ये जैसे ये वाला है, कुल के बाद ग्राम है, ग्राम के मुखिया ग्रामीण एवं विश्व का प्रधान विश्वपति कहलाता था। यानी कि ग्राम का जो क्या होगा, इसका क्या होगा, ग्राम के मुखिया ग्रामीणी, और विश्व के जो मुखिया होते थे उसे क्या कहते थे, विश्वपति, सॉरी पति कहलाते थे। ये क्वेश्चन पूछा गया था इसलिए आपको बताया जा रहा है। जन के शासक को राजन कहते थे, यानी कि जन के शासक का होता है, जन का क्या है, राजन कहते थे, ठीक है, इसका भी याद रखना। राज्य अधिकारियों के पुरोहितों एवं सैन्य प्रमुख थे, यानी कि राज्य अधिकारियों के में पुरोहित एवं सैन्य प्रमुख को माना जाता था। चलिए आगे चलते हैं, चलिए आगे चलते हैं। अब आता है नेक्स्ट, क्या कह रहा है, अब अधिकारियों के नाम के बारे में बताया कि जो अधिकारी थे वो क्या कहलाते थे। सूत, रथकार और कंपादिनी नामक अधिकारी रत्नी जैसे कहे जाते थे। इनकी संख्या राजा के सहित करीब बारह हुआ करती थी, यानी कि ट्वेल्व। ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया है, यानी कि मैं भी याद नहीं आ रहा कौन से पेपर में, पर हाँ पेपर में पूछा गया है ये बारह वाला क्वेश्चन कि आपको जो कन्फ्यूज़न वाला क्वेश्चन था, और उसी टाइम पे बच्चों ने आ, तुक्के मारे थे। शायद ये पेपर में यूपी का पेपर है, देखिए मेरे को अभी याद नहीं आ रहा, मैं जब याद आएगा मैं कल परसों भी आपको देख के बताता हूँ मैं, ठीक है। अब आती है जो उस टाइम पर यानी कि एक चीज़ कहा जाता है वैदिक काल में गुप्तचर प्रणाली बहुत स्ट्रांग थी, यानी कि पूर्व दुर्गपति एवं स्पष्ट जनता की गतिविधियों को देखने वाले थे गुप्तचर, ठीक है, ये याद रखना। वासापति गोचर भूमि का अधिकारी कहलाता था, यानी कि अधिकारी होता था, यानी कि वाजपति। और एक आता है वासपति, वाजनपति यानी कि वजनपति गोचर भूमि का अधिकारी होता था। एक आता है वासपति और एक है, ये तीन चार जो अधिकारी थे इनके नाम याद रखना। उग्र, जो उग्र होते थे वो अधिकारियों को पकड़ने का कार्य करते थे। आगे चलते हैं। सभा समिति, ये आपने कहाँ पढ़े थे? सभा समिति ए, ए, कौन से में पढ़े थे? ऋग्वेद में पढ़े थे, यजुर्वेद में पढ़े थे, सामवेद में पढ़े थे, अथर्ववेद में पढ़े थे? कमेंट सेक्शन में बताइए। सभा समिति राजा को सलाह देने वाली यानी स्थिति थी। सभा यानी कि सभा श्रेष्ठ एवं स्मृति जो थी यानी कि संभाव्यता क्या थी, लोगों की स्थिति थी, जबकि समिति सामान्य जनता का प्रतिनिधित्व करती थी। इसके अध्यक्ष को ईशन यानी कि इंसन, इंसन कहते थे, यानी कि ईसन कहते थे, ठीक है। ये जो आपको वर्ड मिलते हैं इंसान, इंसान, ये इस तरह के जो वर्ड है आपको देखिए बोलने में आपको डिफिकल्ट नहीं है, ठीक है ना। कोई भी आपका क्या नाम वहाँ पर इमला बुलवा रहा है, जैसे इमला बुलवाते थे कि क्या होता है ये, फिर आपको अपने माइंड में ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। फिर आता है दिशा, उत्तर वैदिक शब्द और राजा का नाम। पूर्व में कौन था? पूर्व में कौन सा उत्तर वैदिक जो शब्दावली थी? प्राची यानी कि सम्राट, ठीक है। पश्चिम में क्या था? प्रतीची सौराष्ट्र। उत्तर में कौन सा था? उदिचरी विराट। मध्य में राजा और दक्षिण में भोज, ये ध्यान रखना। चलिए आगे चलते हैं हम, चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब आता है युद्ध में कबीलों के नेतृत्व कौन करता था, यानी नेतृत्व राजा करता था, यानी कि युद्ध का। युद्ध के लिए जो चीज़ें इम्पोर्टेंट है आपको जब युद्ध लड़ने जाता था, आपने बहुत सारी जो पिक्चर्स में भी देखा होगा कि राजा या तो वो अलग से घोड़े पे रहता था या फिर उस पर हाथी पे रहता था, तो वो डिफाइन करता है कि वो अलग सेना मतलब अलग से दिखाई दिया जाए। देखिए चलिए आगे चलते हैं। युद्ध के लिए गविष्टि शब्द का प्रयोग किया जाता है, जिसका अर्थ है गायों की खोज। इंपॉर्टेंट है, याद रखना, कई बार पूछा गया है यूपी के पेपरों में, UP TGT, PGT, S sorry UP PCS, UP PCS, PAT में भी एक बार पूछा गया, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। दक्ष यानी कि दस, जो एक चीज़ पहले से छोड़ दिए, इससे पहले एक चीज़ का ध्यान रखना, जो क्वेश्चन आया हुआ है, एक तो गायों की जो चोरी करने वाला क्वेश्चन है कि गायों की जो चोरी करते थे उन्हें क्या कहते थे, गायों की ऊपर जो युद्ध हुए हैं उन्हें क्या कहते थे। ये क्वेश्चन कई बार आ चुके हैं यूपी के टीचिंग एग्जाम में भी, यूपी के इस तरह के एग्जाम में भी, और बहुत सारे जो हिस्ट्री के जो डी ट्रिपल एस में भी कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना कि गायों के ऊपर वाला क्वेश्चन कई बार आ चुका है। और गायों से रिलेटेड, जैसे गायों के ऊपर कौन सा युद्ध हुआ, गायों के लिए कौन सा युद्ध होता था, गायों को क्या कहते थे, गायों को जिनके पास गायें होती थी उन्हें क्या कहते थे, तो ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अगला क्या है, दस राजनीतिक युद्ध का उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में मिलता है। ये युद्ध क्या कह रहा है, पुरुषणी यानी रावी नदी के तट के यानी कि एक तरह से किसके के विजय के ऊपर कह गए, सुद सुदास विजय हुई पर हुई पर सुदरा यानी कि दस जनों के बीच लड़ा गया था, यानी कि इसके ऊपर किसके ऊपर लड़ा गया, दस जनों के ऊपर। इंपॉर्टेंट नहीं क्वेश्चन। ऋग्वैदिक यानी कि ऋग्वैदिक समाज के चार वर्णों का विभक्त किया था, यानी कि उसे बांटा गया था। तो उसमें कौन से थे वर्ण, कौन से थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ये विभाजन व्यवस्था पर आधारित है। इसमें कौन सा था, इसमें कौन से मंडल में दिया गया ऋग्वेद के, आपको बताया था ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष शुक्ल यानी कि चतुर्वर्ण का उल्लेख मिलता है। इसे कहलाता है कि ब्रह्म, जो ब्रह्म के जो क्या है, ब्रह्म के मुख से क्या निकलते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय भुजाओं से, वैश्य जंघाओं से और पैरों से कौन शूद्र कहलाते हैं। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है तो इम्पोर्टेंट है, इसलिए ध्यान रखना। और उसमें भी कौन कौन से ये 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 आपसे बस डिफाइन करके पूछ लेगा कि कौन कौन सी जगह से क्या क्या का मानव की उत्पत्ति हुई है। आगे चलते हैं। आर्य समाज के पितृ प्रधान यानी कि आर्य समाज कौन सा पितृ प्रधान है तथा समाज था जो सबसे छोटी इकाई थी परिवार की कुल था, यानी परिवार या कुल माना जाता था, जिसके प्रमुख पिता होते थे, जिसके कुलपति भी कहते थे। यानी कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है ये वाले। और आज भी हमारे जो घर में पिता को ही सबसे ज़्यादा यानी कि जो सबसे प्रमुख स्थान मानते हैं वो पिता ही होते हैं। स्त्री इस कुल में यानी कि इस काल में क्या होती थी, अपने पति के साथ यज्ञ में भाग ले सकती थी, ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना। बाल विवाह पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं था कोई भी। जो ये कहते हैं ना कि बाल विवाह तो पुराने समय से चला हुआ आ रहा है, ये हुआ रहा है, वो आ रहा है, पर्दा प्रथा भी नहीं। देखिए पर्दा प्रथा आज आपको हिस्ट्री किसी ने डीप से पढ़ी हो तो वो इसमें विवादात्मक चीज़ें नहीं कहेगा जो मैं आज बताने जा रहा हूँ। जो हिस्ट्री में हमारे यहाँ, ठीक है, हमारे यहाँ आज भी हिस्ट्री में बहुत सारी रूमर, बहुत सारी गलतफहमी पली हुई है, वो कहीं ना कहीं उसका कारण है, वो कारण मैं नहीं बता सकता। पर हिस्ट्री में अगर आप अच्छे हिस्ट्री को पढ़ोगे, यानी अच्छी तरह से हिस्ट्री को पढ़ोगे, तो पर्दा प्रथा हिंदू समाज में कभी भी नहीं थी जब तक आक्रमणकारियों ने भारत पर कब्जा नहीं किया। हिंदू धर्म में आपने देखा होगा कि लड़कियां स्वयं अपने वर को चुनती थी, जैसे स्वयंवर में कि मुझे इससे शादी करनी है, कि इससे मुझे इसके साथ विवाह करना है, तो वो प्रथा थी, गर्ल्स को हक था। पर्दा प्रथा कब आई? पर्दा प्रथा जब आई जब आक्रमणकारियों ने हमारे देश पर कब्जा किया, यानी कि इस तरफ उनके आक्रमण हुए, उन्होंने अपने धर्म को हमारे ऊपर थोपना शुरू किया, ठीक है। वहाँ तक भी बात चलो चल गई थी। फिर आती थी बात जब हमारे यहाँ की जो लड़कियाँ थी, मतलब जो गर्ल्स थी, जो वुमेन्स थी, उनको जो सुंदर जो थी उनको वो उठा लेते थे, उनके साथ गलत काम करते थे। तो इसलिए यहाँ की लेडीज़ों ने, यानी कि जो लेडीज़ थे, उन्होंने क्या किया, अपने पर्दा को ढकने शुरू कर दिया, अपने फुल स्लीव्स यानी कि इस तरह की चीज़ों को पर्दा करना शुरू कर दिया। नहीं तो पर्दा प्रथा अपने कल्चर में बहुत ही नहीं थी, आज तक तो पर्दा प्रथा है नहीं। अब जो पर्दा प्रथा है वो उसका कारण जो था वो ये कारण था, ठीक है। फिर यही कहने लगे कि बड़ों के सामने पर्दा करके रखो, ये है वो है। तो बड़े बड़े कौन थे? बड़े जब उस टाइम पे कौन थे? राजा महाराजा को बड़ा मानते थे। फिर गड़े बड़ों कौन हो गए? बड़े हो गए, घर के मुखिया मुखिया, तो ये सब चीज़ें आ गई। चलिए, विधवा जो अपने मृत पति के छोटे भाई यानी देवर से विवाह कर सकती थी, ठीक है, ये ध्यान रखना। उपनिषदों की कुल संख्या 108 है, महापुराणों की संख्या 18 है, वेदांग संख्या छः है, छः हमने पढ़े हुए हैं, वेदांग भी पढ़े हैं, अट्ठारह पुराण भी पढ़े हैं, ठीक है, यही याद रखना। स्त्री शिक्षा ग्रहण करती थी, यानी कि स्त्री शिक्षा ग्रहण करती थी। ऋग्वेद में जो चीज़ें बताई गई हैं, लोपा मुद्र घोष शिखा अल्प एवं विश्व जैसी विदुषी स्त्रियाँ मिलती हैं। इसमें से कौन सी है? लोपा मुद्र ये मिलती है। और एक क्वेश्चन कौन सा आता था, अल्पा एवं विश्वास, ये हाँ ये ये इसका नाम नहीं है घोषा तो आ, मेरे ख्याल से कोई पेपर में नहीं मिला टीचिंग एग्जाम में, तो ये मिला अल्पा मुद्रा और सॉरी अल्पा और विश्वास और लोपा मुद्रा, ठीक है, याद रखना। चलिए आगे चलते हैं। जीवन भर अविवाहित रहने वाली महिलाओं को अमुजा कहते थे, और आज भी बहुत सारी लेडीज़ जो है अविवाहित रहती हैं तो उनको अलग ही श्रेणी में रखा जाता है, या तो उनको श्रेणी में रखा जाता है सात्विक श्रेणी में, या फिर उनको रखा जाता है ब्रह्मचर्यणी, यानी कि अलग अलग पहले भी और आज भी श्रेणी में रखा जाता है। आर्यों का प्रमुख पेय पदार्थ सोमरस था, ये वनस्पति से यानी कि वनस्पति से बनाया जाता था। आर्यों के मुख्य तीन प्रकार के वस्त्रों का उपयोग करते थे, कौन से थे? वास, अधिवास और उष्णीय, ठीक है, ये ध्यान रखना। अंदर पहनने वाले कपड़े को नीवी कहा जाता था, यानी कि नीवी कहा जाता था। ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। आर्यों के मनोरंजन के मुख्य साधन कौन थे? संगीत, रथ तोड़ना, घोड़ दौड़ना और दृढ़, यानी कि एक तरह से कुश्ती लड़ना टाइप का। चलिए आगे चलते हैं। आर्यों के मुख्य व्यवसाय पशुपालन और कृषि थे। ये क्वेश्चन पूछा गया है तो इस चीज़ का ध्यान रखना। आर्यों के जो मुख्य पशुपालन था, एक खाने पीने का और एक पशुपालन का, किसी भी कोई भी सभ्यता पढ़ रहे हो तो आपको ये पता होना चाहिए। चलिए, गायों के अध्ययन यानी कि अध्ययन मारे जाने यानी योग्य पशुओं की श्रेणी में यानी कि रखा जाता था। तो मैंने कहा था ना, गायों की हत्या, गायों का जो उनको मारने वाले को दंड दिया जाता था। जैसे आज भी बहुत सारे समाज में गायों का तो देखो, गायों का तो आज भी है, पर जैसे हिरण वाला, हिरण वाला तो के सामने प्रमुख समाज रखता था, वैष्णवी समाज वाला, और जो दो तीन जो चीज़ें हैं उनमें अलग-अलग पशुओं को मारने पर दंड दिया जाता है आज भी। यानी कि आज आप 2023 में जी रहे हैं और 2023 में भी दंडित किया जाता है। तो उस टाइम पर तो गायों को प्रमुख मानते थे। गायों का अध्ययन मारे जाने यानी योग्य पशु की श्रेणी में रखा जाता था। गायों की हत्या करने वाले या उसे घायल करने वाले के लिए वेदों में मृत्युदंड अथवा देश से निकालने की व्यवस्था की गई। देखिए ये कहा गया इंपॉर्टेंट है। आर्यों के प्रिय पशु घोड़े एवं सर्वाधिक प्रिय देवता इंद्र थे। ये क्वेश्चन पूछा गया, देवता के बारे में पूछा गया, घोड़े के बारे में नहीं पूछा गया, इंद्र के बारे में पूछा गया। सर्वप्रथम जो प्रिय देवता थे वो इंद्र थे। आर्य द्वारा खोजी गई धातु लोह थी, जिससे शाम, अयस्क या कहा जाता था, यानी श्याम अयस्क कहा जाता था। तांबे को लोहित अथवा अयस्क यानी लोहित अयस्क भी कहा जाता है। व्यापार हेतु दूर दूर तक जाने वाले व्यक्ति को पाणी कहा जाता था। याद रखना, ये वाला क्वेश्चन एक बार पूछा गया है। चलिए आगे चलते हैं। आगे क्या कह रहा है, लेन देन यानी कि लेन देन कैसे होता था? लेन देन का वस्तु विनिमय प्रणाली थी, यानी कि वस्तु विनिमय प्रणाली क्या होती थी? जैसे कि मान लीजिए आपके घर में बनती है मिठाई, ठीक है, मेरे घर में बनती है आ, कुछ भी मान लीजिए, मेरे बन घर में बनता है, आपके घर में मिठाई, मेरे घर में बनते हैं समोसे बनते हैं, इसके घर में बनते हैं, यहाँ पे जो तीसरा आदमी रहता है यहाँ पर कुल्हाड़ी बनाता है वो, यहाँ पे जो बनाता है वो कपड़े बनाता है, यहाँ पर जो रहता है वो क्या बनाता है, और कुछ भी मान लीजिए चारपाई बनाता है, ठीक है। ये जब चार, अब इस चारपाई वाले आदमी को मिठाई खानी है तो ये क्या करेगा, अपने चारपाई की जो सेवा है उसके बदले यानी कि चारपाई के बदले मिठाई ले लेगा, समोसे वाले को मिठाई के बदले समोसे ले लेगा। तो ये वस्तु विनिमय यानी कि अपनी चीज़ दूसरे को दे दो और दूसरे की चीज़ उसको ले लो। जैसे कि मुझे ज़रूरत है समोसे की ज़रूरत है, ठीक है, अब समोसे वाले को यानी कि मेरे पास क्या है, मेरे पास है मान लीजिए ये जो चार पहिए, चार पहिए मान लीजिए, या फिर कुछ भी मान लीजिए, या फिर कुल्हाड़ी मान लीजिए, कुल्हाड़ी मैं कुल्हाड़ी बनाता हूँ, ठीक है, कुल्हाड़ी तो मुझे समोसे खाने हैं, इसे चाहिए कुल्हाड़ी, तो ये इस तरह का डिफाइन कर लेगा। अब मान लीजिए इसे समोसे वाले को कुल्हाड़ी नहीं चाहिए, इसे चाहिए मिठाई, तो और मिठाई वाले को कुल्हाड़ी चाहिए, तो मैं इसके बदले इसको दे दूंगा, इसके बदले, यानी कि वस्तु विनिमय का मतलब ये है एक हाथ लो एक हाथ दो, पैसे के बदले नहीं वस्तु के बदले वस्तु देना की जो प्रक्रिया होती है उसे कहते थे वस्तु विनिमय प्रक्रिया। ऋण देकर ब्याज लेने वाले व्यक्ति को विकनट यानी कि सूदखोर, जैसे देखिए पहले भी इस चीज़ के सूदखोर इस तरह की चीज़ें प्रचलित थी, यानी कि इस तरह के वर्ड प्रचलित थे। चलिए अब आता है प्रमुख दर्शन है उनके प्रवर्तक। चलिए आगे कौन कौन से हैं दर्शन और उनके प्रवर्तक। चारवाक, चारवाक ने करा है। योग क्या है, पतंजलि ने करा है। सांख्य दर्शन जो है, दर्शन सांख्य दर्शन, इसके आगे दर्शन और लिख लेना, सांख्य दर्शन के नाम से जाना जाता है। कपिल न्याय का है गौतम, और पूर्व मीमांसा है जैमिनी, उत्तर मीमांसा बादरायणी, वैशेषिका, और इसका है वैशेषिका का है कनाद या उलक। ठीक है, आगे चलते हैं।
लास्ट बचा आपका लास्ट पेज। मनुष्य और देवताओं के बीच मध्य की भूमिका निभाने वाले देवताओं के प्रमुख में अग्नि की पूजा करते थे, यानी कि अग्नि की जो पूजा करी जाती थी, इसकी जो यानी कि आप देखते हो अग्नि को आज भी देखिए, कोई भी धर्म हो, कोई भी जाति हो, कोई भी चीज़ हो, अगर अग्नि को लेकर नहीं चलेगी तो वो एक तरह से आगे नहीं बढ़ पाएगी। क्यों? आप अग्नि से खाना बनाते हो, आप अग्नि से कहीं भी जाते हो, यानी कि रोशनी प्रोवाइड कराती है अग्नि। आप अग्नि को ऐसे यानी कि बहुत सारी चीज़ों में यूज़ करते हो। अगर हम इनडायरेक्ट वे में लेके चलें, जैसे जो कपड़ा आप पहन रहे हो उसे चलाने के लिए किसी मशीन का प्रयोग हुआ है, मशीन में क्या हुआ, ईंधन का प्रयोग हुआ है, ईंधन कहाँ से आया, कहीं ना कहीं से आया। और आग जो होती है वो एक ईंधन का भी काम करती है, यानी कि एक तरह से पहले के ज़माने में सबसे पहले अग्नि की पूजा मानी जाती थी। आज भी हम अग्नि की पूजा करते हैं। आपने देखा होगा बड़े-बड़े जब भी खाना बनाते हैं, अब तो बहुत घरों में ये सब चीज़ें प्रथा नहीं चलती है। पुराने ज़माने में आज भी, अगर आज भी घर का तो मानता नहीं हूँ मैं, पर आज भी जब आप खाना बनवाते हो, जैसे मैरिज फंक्शन होता है, तो आपसे कहते हैं ना कि चूल्हा जलवाने के पैसे या फिर इस तरह की जो चीज़ें होती हैं, वो शुभ काम के पैसे, या फिर आपको जब मैरिज करते हो, जो मैरिज का जो हवन कुंड होता है उसमें पैसे रखवाए, क्यों रखवाए जाते हैं? क्योंकि अग्नि का जो महत्व है सबसे ऊंचा महत्व माना जाता है कि अपने धर्म में भी। चलिए आगे चलते हैं। ऋग्वेद में उल्लेखित सभी नदियों में संस, जो सरस्वती सबसे महत्वपूर्ण है, पवित्र मानी जाती है, यानी कि सबसे पवित्र। और हाँ, ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ चुका है, तो यानी सरस्वती नदी को पवित्र माना जाता है और उल्लेखित मिलता है, यानी कि सभी नदियों में सबसे पवित्र माना जाता है। ऋग्वेद में गंगा और यमुना का उल्लेख सिर्फ एक बार है, ये भी क्वेश्चन मिला है, यानी कि दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। इसमें सरस्वती का सबसे महत्वपूर्ण पवित्र नदी मानी जाती है और ऋग्वेद में गंगा और यमुना का उल्लेख एक बार मिला। और ये यूपी टीजीटी का फेवरेट क्वेश्चन मान के चलो, कई बार पूछा गया है, ठीक है। चलिए ठीक है बच्चों, तो आज की जो क्लास थी, यानी कि आज की जो हमने सातवीं क्लास में पढ़ी, इसमें आपको जो चीज़ें हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको यूपी के एग्जामों में और टीजीटी पीजीटी में और जो GK है बहुत सारी जगह आपको काम के मिलते हैं, जैसे SSC एसएससी में इस तरह के उल्टे सीधे क्वेश्चन, और जो नॉर्मल जो आप जो पेपर देखने जाते हो उनमें भी GK क्वेश्चन इस तरह के मिल जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो lucent आपको पढ़नी इसलिए ज़रूरी है कि कहीं ना कहीं आपको कोई ना कोई क्वेश्चन टकराव के रूप में मिल जाता है। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को इस तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन को दबा के रखें और अपने दोस्तों को भी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ठीक है बच्चों, थैंक यू.